Hey guys, welcome to my channel, welcome to my new video. So guys, आज का इस वीडियो में मैं आप लोगों को ये वाला जो फोटो है इसका आउटलाइन ड्रॉ करके दिखाऊंगा यूजिंग ग्रिड मेथड। उम्मीद है ये वाला वीडियो आप लोगों को पसंद आएगा। पसंद आए तो लाइक जरूर करना और चैनल पर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। So without wasting any more time, let's move on to the video.
So guys, यही है हमारा आज का Reference photo जिसका आउटलाइन अभी मैं आप लोगों को ड्रॉ करके दिखाऊंगा। और इसका जो आउटलाइन है उसे मैं ग्रिड मेथड से ड्रॉ करूंगा। और ग्रिड मेथड से ड्रॉ करने के लिए आप लोगों को कुछ पर्टिकुलर स्टेप्स को फॉलो करना होगा। जो लोग मुझे काफ़ी टाइम से फॉलो कर रहा है उन्हें पता ही होगा कि किस तरह से मैं ग्रिड मेथड से आउटलाइन ड्रॉ करता हूँ, और जिन्हें नहीं पता वो लोग इस वीडियो को एकदम एंड तक देखो, आप लोगों को समझ में आ जाएगा। अभी हमारा सबसे पहला टास्क है, हमें इस Reference photo के ऊपर ग्रिड लाना होगा और उसके बाद हमारा जो शीट है उसके ऊपर एक परफेक्ट ग्रिड ड्रॉ करना होगा। बट उससे भी पहले इस शीट के ऊपर ग्रिड ड्रॉ करने से पहले आपको ये जानना होगा कि आपका जो शीट है इसका डायमेंशंस क्या है। यहाँ से यहाँ तक इसका लेंथ है 21 सेंटीमीटर और यहाँ से यहाँ तक इसका लेंथ है 30 सेंटीमीटर। जैसा कि आप लोग और एक बात जानते हो, आप लोग जब भी किसी शीट के ऊपर कोई भी फोटो को ड्रॉ करोगे तो मार्जिन देना ज़रूरी है। तो यहाँ पे जो है मार्जिन के लिए मैं यहाँ पे हर एक साइड से 1 सेंटीमीटर का गैप छोड़ूंगा। तो अगर अभी मैं यहाँ पे इस साइड से 1 सेंटीमीटर का गैप छोड़ूँ और इस साइड से 1 सेंटीमीटर का गैप छोड़ूँ तो हमारा इसका लेंथ होगा 19 सेंटीमीटर। ठीक, अगर मैं इस साइड का बात करूँ, अगर मैं यहाँ पे इस साइड से 1 सेंटीमीटर का गैप छोड़ूँ और इस साइड से 1 सेंटीमीटर का गैप छोड़ूँ तो हमारा इसका लेंथ होगा 28 सेंटीमीटर। तो यहाँ पे हमारा जो ग्रिड का रेशियो है वो होगा 19 सेंटीमीटर बाई 28 सेंटीमीटर। अभी मैं आप लोगों को और एक बात बता दूँ, आपका जो शीट है वो कभी भी कोई भी साइज़ का हो सकता है। आपका जो Reference photo है वो भी कभी भी कोई भी साइज़ का हो सकता है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि वो हमेशा A4 size का ही होगा। तो आप लोगों को हमेशा जो है इसी मेथड को अप्लाई करना होगा। आपको हमेशा चारों तरफ से 1 सेंटीमीटर का गैप छोड़ना होगा सबसे पहले मार्जिन के लिए। उसके बाद 1 सेंटीमीटर का गैप छोड़ के जो आपका जो रेशियो होगा उस पर आपको काम करना होगा। और हमारा जो Reference photo है उसके ऊपर ग्रिड लाने के लिए मैं इस वाले ऐप का यूज़ करता हूँ। ये है ग्रिड ऐप फॉर आर्टिस्ट। चलो अभी इस ऐप में हम अपना जो फोटो है उसे इंपोर्ट कर लेते हैं। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो जो फोटो है वो हमारा यहाँ पे इंपोर्ट हो चुका है। अभी सबसे पहले हमारा यहाँ पे काम है जो इसका जो डायमेंशंस है उसे ठीक करना होगा। और हमारा जो डायमेंशन है वो है 19 सेंटीमीटर यहाँ पे होगा और जो दूसरा वाला है वो होगा 28 सेंटीमीटर। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो जो रेशियो है वो सही हो चुका है। और अभी इस फ्रेम को हमें फिट कर लेना होगा। यहाँ पे हमें जितना ज़रूरत है उतना चलो क्रॉप कर लेते हैं। इसके बाद जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो जो ग्रिड है वो काफ़ी कम है। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, जो हमारा ग्रिड लेंथ है उसे कर देते हैं 1.5 सेंटीमीटर पे। और आप यहाँ पे देख पा रहे हो काफ़ी सारा ग्रिड्स यहाँ पे आ चुका है। इससे क्या होगा कि हमें एक परफेक्ट आउटलाइन मिल जाएगा। अगर आप एक बिगिनर हो तो आप इतना सारा ग्रिड यूज़ कर सकते हो और अगर आपको नहीं चाहिए इतना सारा ग्रिड तो आप कम भी यूज़ कर सकते हो। अभी चलो इसे सेव कर लेते हैं और ये सेव हो चुका है।
और इसके बाद मैं यहाँ पे विदाउट ग्रिड भी एक फ़ोटो को सेव कर लूँगा इसी फॉर्म में। और यहाँ पे आप देख सकते हो ये सेव हो चुका है। सो गाइज, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो हमारा जो रेफरेंस फ़ोटो है वो रेडी हो चुका है विथ ग्रिड। ये आप देख सकते हो काफ़ी सारा ग्रिड यहाँ पे आ चुका है। अभी हमें इसे ऑब्जर्व करते हुए यहाँ पे सबसे पहले जो है ग्रिड को ड्रॉ करना होगा। सबसे पहले तो मैं इस वाले साइज पे पॉइंट मार्क करूँगा और मैं आप लोगों को दोबारा से इसका लेंथ बता दूँ, इसका लेंथ है 19 सेंटीमीटर। तो चलो सबसे पहले यहाँ पे मार्क कर लेते हैं और आप लोगों को भी इसी पॉइंट्स पे मार्क करना होगा सीरियली। ऊपर की तरफ मार्क करने के बाद अभी हमें ठीक इसी पॉइंट्स पे जो है शीट का नीचे की तरफ भी मार्क करना होगा ताकि हम एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर पाए ग्रिड के लिए। तो चलो यहाँ पे भी उन पॉइंट्स पे मार्क कर लेते हैं। दोनों तरफ पे पॉइंट्स मार्क करने के बाद अभी हमें इन दोनों तरफ का सभी पॉइंट्स को एक दूसरे से मर्ज कर देना होगा ताकि स्ट्रेट लाइन हमें मिल जाए ग्रिड के लिए। फाइनली गाइज, हमारा जो वर्टिकल लाइंस है वो हमें मिल चुका है। अभी हमें यहाँ पे इस वर्टिकल लाइंस की तरह हॉरिजॉन्टल लाइंस के लिए भी मार्क करना होगा और जो हॉरिजॉन्टल लाइंस है उसके लिए भी हमें यहाँ पे मार्क करना होगा इन पॉइंट्स पे। चलो अभी इन दोनों डॉट्स को मर्ज कर देते हैं ताकि हमें हमारा जो हॉरिजॉन्टल लाइंस है वो मिल जाए।
फाइनली गाइज यहाँ पे जो हमारा ग्रिड है वो रेडी हो चुका है और यहाँ पे जितना भी हॉरिजॉन्टल लाइंस और वर्टिकल लाइंस है उन्हें आइडेंटिफाई करने के लिए आप इस तरह से यहाँ पे मार्किंग कर सकते हो। अभी फाइनली हमारा जो बेसिक टास्क है वो कंप्लीट हो चुका है और हमारा ग्रिड भी तैयार है यहाँ पे आउटलाइन ड्रॉ करने के लिए। अभी चलो यहाँ पे आउटलाइन को ड्रॉ करते हैं। और आउटलाइन ड्रॉ करने से पहले मैं आप लोगों को दोबारा से और एक बात बता दूँ, आपको यहाँ पे हर एक जो स्क्वायर है आप यहाँ पे देख पा रहे हो, हर एक जो बॉक्स यहाँ पे है सभी को एकदम अच्छे से ध्यान से फॉलो करते हुए ही आपको यहाँ पे आउटलाइन को ड्रॉ करना होगा। चाहे वो कोई भी फेशियल वाला पार्ट हो, चाहे वो कोई भी हेयर वाला पार्ट हो या ऑर्नामेंट्स वाला पार्ट हो, कुछ भी पार्ट हो, आपको हर एक छोटा से छोटा डिटेलिंग को अच्छे से ऑब्जर्व करते हुए ही यहाँ पे आउटलाइन को ड्रॉ करना होगा इस ग्रिड के ऊपर। इस Reference photo को मैं क्या करूँगा, सबसे पहले ये जो फोटो है, ये जो फेस है, इसका बेसिक स्ट्रक्चर को मैं ड्रॉ कर लूँगा। मतलब हेयर है, जो फेस का बेसिक स्ट्रक्चर है उसे ड्रॉ कर लूँगा और फिर उसके बाद जो आईज, नोज़, माउथ है उसे बनाऊँगा। क्योंकि समझ लो सबसे पहले मैंने जो आईज़ को बना लिया, फिर बाद में कुछ गलत हुआ तो हमें फिर वहाँ पे कंप्लीट फेस को इरेज कर देना होगा। तो बेटर यही है कि अगर आप भी इस फोटो को ड्रॉ कर रहे हो, चाहे कोई भी फोटो को ड्रॉ कर रहे हो, सबसे पहले आप कोशिश करो जो बेसिक स्ट्रक्चर है उसे ड्रॉ कर लो, फिर उसके बाद एट the and जो फेस का डिटेलिंग्स रहता है, मतलब आईज, नोज़, माउथ है, उसे बनाओ। तो चलो सबसे पहले हेयर का जो ये वाला पार्ट है यहाँ से स्टार्ट करते हैं। और अगर मैं देखूँ इसका बॉक्स नंबर क्या है तो ये है 1 2 3 4 5, मतलब फिफ्थ वाला जो ये बॉक्स है हमें यहाँ से स्टार्ट करना होगा। चलो यहाँ पे भी देख लेते हैं। तो चलो यहाँ पे अभी धीरे धीरे ड्रॉ करते हैं। और ड्रॉ करने के लिए मैं यहाँ पे मैकेनिकल पेंसिल का यूज़ कर रहा हूँ। अगर आपके पास मैकेनिकल पेंसिल नहीं है तो आप कोई भी शार्प पेंसिल का यूज़ कर सकते हो। ये अभी यहाँ से इंटरसेक्ट होके अभी ये ऊपर की तरफ जा रहा है, तो ये बीच में से क्रॉस हो रहा है यहाँ पे। अगर आपको कहीं भी प्रॉब्लम आए ना तो आप क्या कर सकते हो, जो क्यूब है उसका जो मिड पॉइंट है उसे फॉलो करते हुए आप वहाँ पे ड्रॉ कर सकते हो। अभी ये ऊपर की तरफ जा रहा है और यहाँ पे जो लाइन है वो थोड़ा कर्व टाइप का है, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। अभी अगर यहाँ पे देखें तो यहाँ पे भी ये बीच में से इंटरसेक्ट होके फिर आगे ये थोड़ा साइड में से जा रहा है यहाँ पे।
ये वाला जो पार्ट है ये सेकंड बॉक्स में आ रहा है यहाँ पे, तो यहाँ से कुछ ये इस तरह का होगा। मैं वीडियो को कुछ कुछ पोर्शंस में फास्ट फॉरवर्ड कर रहा हूँ वरना वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। अभी बारी है यहाँ पे हेयर लाइन ड्रॉ करने की। तो यहाँ पे ये थोड़ा ऊपर की तरफ जा रहा है, फिर ये बीच में से इंटरसेक्ट हो रहा है और ये थोड़ा कर्व टाइप का है यहाँ पे। यहाँ पे आप देख सकते हो जो बेसिक आउटलाइन है वो कंप्लीट हो चुका है फेस का। अभी चलो यहाँ पे जो फेस का जो फीचर्स है उसे कवर करते हैं। जो राइट I है उसे ड्रॉ करने के बाद जो लेफ्ट आई है उसे ड्रॉ करूँगा। राइट I almost complete हो चुका है। अभी अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ये जो राइट I है इससे जो है एक बॉक्स छोड़ के हमारा जो लेफ़्ट आई है वो है। सो एज़ पर that मैं यहाँ पे ये कॉर्नर से यहाँ से स्टार्ट कर रहा हूँ।
लेफ्ट आई के बाद अभी जो लेफ्ट आईब्रो है उसके बारी, सो एज पर that ये ऊपर वाला जो बॉक्स है यहाँ से हो रहा है, तो यहीं से स्टार्ट होगा ये मिड पॉइंट से। और आप यहाँ पे देख पा रहे हो किस तरह से मैं यहाँ पे हेयरी टेक्सचर दे रहा हूँ। इसके बाद नोज़ जो है वो कुछ इस तरह से होगा यहाँ पे, और ये फिर यहाँ से ये नीचे वाले बॉक्स में आएगा, और यहाँ पे थोड़ा ये कर्व है। फाइनली हमारा जो फेशियल डिटेलिंग्स है वो कंप्लीट हो चुका है। अभी चलो जो हेयर्स पे जो ऑर्नामेंट्स है उसे कंप्लीट करते हैं।
सो गाइस, जैसे आप लोगों ने देखा कि किस तरह से मैंने आप लोगों को जो आउटलाइन है उसे ड्रॉ करके दिखाया है। आप चाहे तो आप भी इस फोटो को ट्राई कर सकते हो। जो Reference photo है उसका लिंक आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अभी आप लोगों से मेरा एक सवाल है, ये वाला जो drawing है इसका जो फर्दर वीडियोस मेरे चैनल पे आएगा वो क्या आप लोगों को ट्यूटोरियल में चाहिए या टाइमलैप्स में चाहिए? आप लोग कमेंट में आप लोगों का आंसर जरूर देना, मुझे आप लोगों का आंसर का इंतजार रहेगा। उम्मीद है ये वाला वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक जरूर करना, वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर देना ताकि दूसरों को भी देखने का मौका मिले और दूसरों को भी सीखने का मौका मिले। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो और अभी तक आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन क्लिक कर देना। आप चाहे तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, ये रहा मेरा इंस्टाग्राम आईडी। सो आज के लिए बस इतना ही रखते हैं। मैं मिलता हूँ आप लोगों से इस वीडियो का नेक्स्ट पार्ट में। Till then keep practicing and stay safe. Bye bye. और आंसर जरूर देना।